Earth movements and the major landforms, जो पृथ्वी के जो मोमेंट हैं और जो लैंडफॉर्म बनी है कि हमारी पृथ्वी ऐसी नहीं थी पहले, जो आज हम देख रहे हैं। कहीं कहीं पृथ्वी पर mountain नज़र आते हैं जो लगभग पृथ्वी के 27 प्रतिशत एरिया को कवर करते हैं, कहीं कहीं पठार नज़र आते हैं जो पृथ्वी के लगभग 18 प्रतिशत हिस्से को कवर करते हैं, और कहीं कहीं मैदान नज़र आते हैं जो पृथ्वी के 55 प्रतिशत हिस्से को कवर करते हैं। तो यहाँ देखेंगे कि जो ये पहाड़ बने हैं, जो mountain बने हैं, और फिर mountain से इरोजन होने के कारण फिर ये प्लेट्यू बने हैं। तो जो ऊंचे ऊंचे इलाके देखेंगे आप प्लेट्यू नजर आएंगे, और जो ग्रीन ग्रीन नजर आएंगे वो आपको प्लेन एरिया नजर आएगा। तो जब भी आप फिजिकल मैप देखेंगे, जहां जहां ये आपको रेड रेड एरिया नजर आएगा वो अपलिफ्टेड एरिया होता है, ऊंचा इलाका होता है, पर्वतीय इलाका होता है। और जहां पर थोड़ा सा ये डार्क डार्क ड्रा जो है लाइट कलर सा आ जाता है वो प्लेट्यू होता है, और जहां ग्रीन एरिया नजर आएगा वो आपका प्लेन एरिया होता है, ठीक है। तो यहाँ बात करते हैं जो ये पहाड़ी इलाका, पहाड़ी इलाके का घिस के जाना, पर्वत बनना, ये कैसे कारण कैसे बना हुआ है। The face of the earth constantly being reshaped by the agent of denudation. तो डिनंडेशन के एजेंट होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? रनिंग वाटर होता है, जब बरसात होती है पानी बह के आता है, कहीं से पत्थर मिट्टी गाद एक जगह से दूसरे स्थान पर लेके जाता है। रेन बरसात हो गया, फ्रोस्ट हो गया, ओलावृष्टि हो गया, सन हो गया, जो सूरज की गर्मी से जो है हर वस्तु पे प्रभाव पड़ता है। विंड ग्लेशियर्स हो गया, ठीक है, ग्लेशियर्स जो है बर्फ पिघल के आती है, वेव्स हो गया, हवाएं हो गया। So our present landforms are very varied and diverse, बड़ा चेंज हो गया है, काफ़ी मात्रा में चेंजेज आए हैं। और these agent only modify the pattern of, और ये जो एजेंट हैं, एजेंट ऑफ डिनंडेशन, जो उसके कारण पृथ्वी पर घिसावट होती है, परिवर्तन होता है, और वो तीन प्रभाव, तीन जगह प्रभाव छोड़ता है। कहाँ कहाँ? पर्वतीय इलाके पे प्रभाव छोड़ता है, पर्वतीय जो इलाका है, और पठार है और प्लेन है, तो इन पे मॉडिफाई कर देता है, इनको काफ़ी चेंज चेंजेस ले आता है। अब सबसे पहले बात करेंगे पर्वत की बात करेंगे तो पर्वत पढ़ेंगे हम। तो आप जान चुके हैं विश्व की जो हमारी पूरी पृथ्वी है, उस पृथ्वी का 27 प्रतिशत एरिया किससे ढका हुआ है? पर्वतों से है, तो पहाड़ी इलाके हैं। Nearly 27% of the world's land surface is covered by mountains. It is the from the mountain of up uh, that up to 80% of that planet's uh, fresh surface water come from. जो पृथ्वी पर से जो वैसे तो पीने योग्य पानी हम देखते हैं कि समुद्र में, वैसे तो इकहत्तर प्रतिशत पानी समुद्र में होता है। पूरी पृथ्वी पे सबसे ज़्यादा पानी कहाँ है? इकहत्तर प्रतिशत समुद्र में है, महासागरों में है, लेकिन वो पानी पीने योग्य नहीं है। केवल तीन पॉइंट प्रति दो पॉइंट समथिंग, मतलब तीन प्रतिशत के करीब ही हम पानी जो है पीने योग्य हमारे पास अवेलेबल हो पाता है। और उस तीन परसेंट में से लगभग अस्सी परसेंट जो पानी आता है ना ग्लेशियर पिघल के, बर्फ पिघल के जो पीने योग्य आता है, शुद्ध पानी मानते हैं हम जिसको, वो अस्सी प्रतिशत तो हमारा पहाड़ों से ही आता है, बर्फ बन के पिघल के नदियों के द्वारा।
According to the UN Food and Agriculture Organization, जो फूड एंड ऑर्गेनाइजेशन एग्रीकल्चर एक संस्था है विश्व की, about 12% of the world's population lives in the mountains, but our 50% are directly indirectly depends on the mountain resource. ये कह रहे हैं कि जो ये हम पहाड़ देख रहे हैं पृथ्वी पर, इसमें लगभग जो 12% लोग है ना, पूरे विश्व की पॉपुलेशन इन पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, जैसे जम्मू कश्मीर हो गया हमारे यहाँ पे, ठीक है, हिमाचल प्रदेश हो गया, पहाड़ी इलाका हो गया। तो पूरे विश्व की अगर पूरी पृथ्वी पे 100 लोग रहते हैं तो उसमें से 12 कहाँ रहते हैं? पहाड़ी इलाके में। और जो हमारे रिसोर्स हैं, जो हमें रिसोर्स उत्पन्न होते हैं, मिलते हैं, वो पच-, पचास परसेंट हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं? पहाड़ी इलाके से ही प्राप्त होते हैं। तो आइए बात करते हैं जो टाइप्स ऑफ Mountain है, ये पर्वत हैं तो किस प्रकार के हैं। तो यहाँ आपको चार प्रकार के पर्वत नजर आएँगे भाई। पहला है फोल्ड Mountain, जिसको वलित पर्वत बोलते हैं। दूसरा है ब्लॉक Mountain, जिसको भ्रंशोत्थत पर्वत बोलते हैं। और तीसरा है वोल्केनिक Mountain, जिसको ज्वालामुखी पर्वत बोलते हैं। और चौथा है रिजिड्यूअल Mountain, जिसको अवशिष्ट पर्वत बोलते हैं। तो ये चारों पर्वत अलग-अलग तरह के होते हैं। वलित पर्वत जब होते हैं, जब दो चट्टानें आपस में टकरा जाती हैं तो कोई हिस्सा ऊपर उठ जाता है, तो उसको वलित पर्वत बोलते हैं। ब्लॉक Mountain भ्रंशोत्थत पर्वत वो होते हैं जब दो चट्टानें टकरा जाए, कुछ हिस्सा उठ के ऊपर चला जाए, कुछ हिस्सा जमीन से नीचे, कुछ ऊपर तो कुछ नीचे चला जाए। तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ हिस्सा उठा हुआ है, जैसे ये यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये उभरा हुआ हिस्सा, ये नीचे, तो जो ये उभरा हुआ हिस्सा है ये तो पर्वत हो जाता है, और जो धसा हुआ हिस्सा है ये फोल्ट आ जाता है, ये इसको घाटी बोलते हैं, भ्रंश घाटी, रिफ्ट घाटी पाई जाती है इनके साथ, ठीक है, रिफ्ट वैली, भ्रंश घाटी पाई जाती है। वोल्केनिक Mountain वो होते हैं जब जमीन के अंदर से ज्वालामुखी लावा निकलता है और वहां पर वो जो, जो लावा है वो ठंडा होकर चट्टानी रूप धारण कर लेता है, तो उनको ज्वालामुखी पर्वत बोलते हैं। फिर रिजिड्यूअल अवशिष्ट पर्वत वो होते हैं जो कभी पहले पर्वत थे, अब घिसने के कारण, घिसावट के कारण कुछ बचे खुचे रह गए हैं, काफी सारे घिस चुके हैं, तो उसको अवशिष्ट पर्वत बोलते हैं। जैसे अरावली पर्वत भारत में अवशिष्ट पर्वत है, ठीक है, रिजिडुअल Mountain है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं फोल्ड Mountain की। ये यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा, चार तरह के पर्वत होते हैं कैसे, ठीक है, नहीं तो आपको हिंदी मीडियम में यहाँ बता देते हैं। पहले कौन से पर्वत हुए? पहले हुए आपके वलित पर्वत, ठीक है, वलित पर्वत जब दो चट्टानें आपस में टकराएँगी, वलित पर्वत। दूसरे हुए आपके भ्रंशोत्थत पर्वत, दूसरे हुए भ्रंशोत्थत पर्वत। भ्रंशोत्थत पर्वत वो होते हैं जब एक चट्टान टकराए आपस में तो कुछ हिस्सा ऊपर कुछ नीचे, तो कुछ ऊपर कुछ नीचे, तो आप देखेंगे यहाँ पर रिफ्ट वैली भी नजर आएँगी, ठीक है। तो इनके साथ भ्रंश घाटियां पाई जाती हैं। कौन सी घाटियां पाई जाती हैं? भ्रंश घाटी पाई जाती हैं, भ्रंशोत्थत पर्वत होते हैं। फिर एक ज्वालामुखी पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत तो आपको पता ही लग गया होगा। तो ज्वालामुखी पर्वत कौन से होते हैं? जब ज्वालामुखी लावा निकलता है जमीन के अंदर से तो वो चट्टानी रूप धारण कर लेता है, तो वो जो पर्वत बनते हैं तो ज्वालामुखी पर्वत। और फिर जो चौथा पर्वत था वो था अवशिष्ट पर्वत। तो अवशिष्ट पर्वत वो पर्वत होते हैं जो घिसावट के कारण ड्यू टू डिनंडेशन अब कुछ बचे खुचे रह गए हैं। तो आपके यहाँ पर आपने कितने प्रकार के पर्वत सीखे? चार प्रकार के पर्वत सीखे। पहला वलित पर्वत, दूसरा भ्रंशोत्थत पर्वत, तीसरा ज्वालामुखी पर्वत और चौथा अवशिष्ट पर्वत। तो ऐसे अरावली याद रख लेंगे भाई, बड़ा आसान है, ठीक है। India का अरावली कैसे?
अरावली में यह है अरावली और अवशिष्ट पर्वत। तो भारत का अरावली पर्वत एक ऐसा एग्जाम्पल है। वैसे भारत का सबसे पुराना पर्वत या विश्व का सबसे पुराना पर्वत भी, वो आगे पढ़ेंगे डिटेल में अच्छे से, ठीक है। अब देखिए India का इलाका देखिए आप, ये आप देख रहे हैं जो ग्रीन ग्रीन एरिया देख रहे हैं ना, वो प्लेन रीजन है, ठीक है। और जो आपको ये बड़ा डार्क नजर आ रहा है ये mountain एरिया है, पहाड़ी इलाका है। यहाँ पे देख रहे होंगे ब्राउन ब्राउन, तो पहाड़ी और प्लेटू। तो India के फिजिकल मैप से आपको प्रतीत भी हो गया होगा। अगर प्लेन की बात करें, भारत में प्लेन रीजन, पिछले लेसन में हमने बताया है भारत के में कितने प्रतिशत प्लेन एरिया है, कैसे कैसे है, प्लेटू कौन कौन से हैं, पूरा डिटेल में आपको पिछले लेसन देखने पड़ेंगे आपको अच्छे से, ठीक है। तो वो देख लीजिएगा। तो ग्रीन एरिया जो नजर आ रहा है वो प्लेन है, और जो ये नजर आ रहा है ये mountain. तो हम यहाँ पर mountain एरिया India में देख सकते हैं, पूरे विश्व का मैप भी देख सकते हैं आप। जहां जहां ये कलर इस टाइप का कलर नजर आएगा वो आपका mountain रीजन होगा, और जहां जहां ग्रीन कलर होगा वहां पर आपका प्लेन रीजन होगा, ठीक है। अब बात करते हैं वलित पर्वत। तो वलित पर्वत देखते हैं कौन सा होता है, कैसे होता है। तो यहाँ पर देखेंगे वलित पर्वत की बात कर रहे हैं। Fold mountain are the result of folding of the earth crustal rocks by compressive force. Compressive force क्या है? जब दो चट्टानें आपस में टकराती हैं, तो यहाँ देख रहे हैं चट्टानों के टकराने से कैसे ये फोल्ड आ गया, ये कैसे नजर आ रहा है, ठीक है। They are considered as the true mountains and the term orogenesis, orogenesis और इनको ट्रू मैप्स के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और mountain building is commonly used by fold mountains, ठीक है। एग्जाम्पल इसके कौन कौन से हैं, मतलब वलित पर्वत पूरे विश्व में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे रॉकी पर्वत। उत्तरी अमेरिका में जो रॉकी पर्वत है वो वलित पर्वत का एग्जाम्पल है। दूसरा एंडीज, दक्षिणी अमेरिका में जो एंडीज पर्वत है, यूरोप में जो आल्प्स है, और अफ्रीका में जो एटलस है, और भारत में जो हिमालय है। तो यहाँ पर आपको ये वलित पर्वत नजर आते हैं। तो यहाँ आपको एक मैप बना के दिखा भी देते हैं कि कहाँ कहाँ ये पर्वत नजर आते हैं। आपने देखा भी होगा मैप, आप जानते भी होंगे, नहीं तो आसान मैप बताए थे आपके लिए बनाना। कैसे तीन लाइन बना देते हैं, ठीक है, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा। एक वी बना देते हैं दक्षिणी अमेरिका, एक वी उत्तरी अमेरिका, एक वी तीनों रेखाओं को टच करते हुए एक छोटा सा वी एक रेखा को, एक जीरो ऑस्ट्रेलिया के लिए। यहाँ आइसक्रीम थोड़ी सी कम रख देंगे, ये अपना India है तो यहाँ आइसक्रीम थोड़ी ज़्यादा रख देंगे, ठीक है। तो ये बन गया आपका नॉर्थ अमेरिका। अब यहाँ पर mountain देखते हैं कौन कौन से mountain की हम बात कर रहे थे। तो यहाँ पर mountain की बात कर रहे थे हम, यहाँ था आपका, यहाँ पर रॉकी पर्वत आता है उत्तरी अमेरिका में, यहाँ आता है एंडीज पर्वत दक्षिणी अमेरिका में, यहाँ यूरोप में आता है आल्प्स पर्वत, और यहाँ अफ्रीका में आता है एटलस पर्वत, और यहाँ India में आता है हिमालय पर्वत। तो यहाँ आपका हिमालय पर्वत है, यहाँ पर आपका एटलस पर्वत है, यहाँ आपका आल्प्स पर्वत है, यहाँ आपका रॉकी पर्वत है, और यहाँ आपका एंडीज पर्वत है। तो इन इलाकों में आपको वलित पर्वत पाए जाते हैं। याद हो गए होंगे, ठीक है, एग्जाम्पल भी याद हो गए होंगे। ये आपका उत्तरी अमेरिका रहा, ये आपका दक्षिणी अमेरिका, ये आपका अफ्रीका महाद्वीप, ये आपका यूरोप हो गया, ये आपका एशिया हो गया, ये आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया। महाद्वीप भी याद हो गए होंगे आपको, बनाना मैप भी हो गया होगा याद, ठीक है। तो फोल्ड mountain जो है इनके जो अलग अलग टाइप्स हैं कैसे हैं on the basis of nature of fold, इनमें फोल्ड आते हैं तो किस तरीके से हैं। तो एक है simple fold mountain. Fold are arranged in the waves like pattern with a well developed system of anticline and syncline. तो एंटीक्लाइन और सिनेक्लाइन ने इस तरीके से ऐसे जो mountain बनते हैं, ठीक है, तो इस तरीके के जो mountain बनते हैं कंप्रेशन, ड्यू टू कंप्रेशन, तो इसको बोलते हैं simple fold mountain. Complex fold mountain, folds are complex in nature due to extreme compressional force like over fold, recumbent fold and nappe. तो यहाँ देखते हैं, ये देखो पर्वत, यहाँ पर बहुत ज़्यादा, यहाँ देखो आराम से धीरे धीरे कंप्रेस किया हुआ था, है ना, और यहाँ पर एकदम से बहुत ज़्यादा हो गया कंप्रेस, तो ये कॉम्प्लेक्स फोल्ड mountain हो गया। या फिर जो हमने पर्वत देखने हो कि भाई वो यंग एज में है कि ओल्ड एज में है, तो आप देखेंगे जब उसमें ज़्यादा मात्रा में ऐसे फोल्ड होंगे, यहाँ जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आप ज़्यादा मात्रा में फोल्ड होंगे, तो ये देख रहे हैं आप यहाँ पे, अब यहाँ फोल्ड ज़्यादा मात्रा में है तो ये आपको ओल्ड mountain नजर आएँगे जिसमें ऐसा होगा, और जिसमें ऐसे बहुत कम फोल्ड होंगे तो वो आपको यंग नजर आएगा, तो यंग mountain. तो हिमालय आपका क्या है, यंग mountain है, नवीनतम वलित पर्वत है, न्यू, ठीक है। तो ये इस तरीके से फोल्ड देख सकते हैं। अब यहाँ फोल्ड मैंने वहाँ मैप बना के बताया था, यहाँ आप वैसे देख सकते हैं। यहाँ पे ये रॉकी पर्वत हो गया, ठीक है, यहाँ एंडीज पर्वत हो गया दक्षिणी अमेरिका में, यहाँ आपका आल्प्स पर्वत हो गया यूरोप में, और यहाँ आपका एटलस पर्वत हो गया अफ्रीका महाद्वीप में, और यहाँ आपका जो है हिमालय पर्वत हो गया, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल हो गए। फिर ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया में है, और फिर यूराल कहाँ है, यूराल आपका जो यूरोप और एशिया के बीच में आता है, ठीक है। तो एपलेशियन कहाँ है, उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पे। तो ये आप देख सकते हैं पूरे विश्व में संसार के प्रमुख वलित पर्वत, ठीक है। तो याद हो गए होंगे। अब बात करते हैं फोल्ड mountain जो India में है कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे fold mountain of India. Himalaya हो गया भाई, young fold mountain from during the tertiary period, tertiary period के दौरान ये बना था। अरावली रेंज भी क्या है, ओल्डेस्ट, आ गया ना, oldest fold mountain of India form during the Archean period. Archean period कब से कब तक था, 2500 मिलियन ईयर्स पहले की बात कर रहे हैं। Erosion over time has reduce their size, अब इसका साइज क्या हो चुका है, घट रहा है धीरे धीरे। विंध्या जो रेंज है वो भी एक एग्जाम्पल है, जो प्रोटेर प्रोटेरोजोइक पीरियड में, प्रोटेरोजोइक पीरियड जो क्या था वो 500 मिलियन ईयर्स पहले था भाई। ये भी इरोजन के कारण क्या हो गया है, अब साइज बिल्कुल छोटा होता चला गया है। सतपुड़ा, अब सतपुड़ा सात मतलब सेवन फोल्ड है भाई इसके अंदर, ठीक है। They are the fold mountain of pre Cambrian, pre Cambrian era and are highly. अब यहाँ पे आपने याद क्या रखना है, आपने यहाँ पर ये इनका टाइम पीरियड भी याद रख लेना है भाई। जैसे यहाँ पर देखा था आपने जो हिमालय है वो कौन से पीरियड में है, टर्सरी पीरियड में है, ठीक है। जो अरावली है वो कौन से में है, अर्चियन पीरियड में है, ठीक है। आर्चियन पीरियड अरावली से याद रख लेंगे, ठीक है। और विंध्या जो है, विंध्या कौन से टाइम पीरियड में है, प्रो, प्रोटेरोजोइक पीरियड में है। और सतपुड़ा कौन से पीरियड में है, प्री कैम्ब्रियन पीरियड में है, ठीक है। अब आता है ईस्टर्न घाट है, they were the once fold mountain But have been eroded by the east flowing peninsular rivers. तो नदियों के द्वारा जो आप उत्तरी India के पूर्वी तट पे देखते हैं वो घिस चुका है काफ़ी मात्रा में। तो ये फोल्ड mountain थे, ठीक है। तो फोल्ड mountain में आपने देखा, India में देखा, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो mountain देखेंगे हम वो कौन सा है हमारा, वो mountain है block mountain. Block mountain, block mountain are also formed by the internal और endogenic earth movement which cause the force of tension and faulting. The downlifting and uplifting of land in between two parallel faults result in the formation of block mountains. तो आप देख रहे हैं जब दो चट्टानें आपस में टकराती हैं तो कुछ हिस्सा उठ के ऊपर चला जाता है जिसको होर्स्ट बोलते हैं, और जो कुछ हिस्सा नीचे धंस जाता है जिसको ग्रेबन बोलते हैं। तो ये रिफ्ट वैली बनाती हैं, ठीक है, और ये पर्वत बन जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ ब्लॉक mountain के साथ घाटियाँ जरूर मिलेंगी, और वो घाटियाँ क्या कहलाती हैं, भ्रंश घाटी या रिफ्ट वैली कहलाती है। A block mountain is also called as horst. The rift valley formed as a result of faulting is called graben. तो ये ग्रेबन हो गया, ठीक है। अब ब्लॉक mountain पूरे वर्ल्ड में देखते हैं कहाँ कहाँ मिलेंगे। जो वोसेज है ये यूरोप के अंदर है, जो सीरा नवेदा है तो सीरा नवेदा ये आपका उत्तरी अमेरिका में नजर आएगा, और फिर जो ब्लैक फॉरेस्ट mountain है वो आपका यूरोप में नजर आएगा, ठीक है। और इनके साथ घाटियां मिलेंगी, तो जो राइन घाटी है, राइन वैली है, तो राइन वैली आपका यूरोप के अंदर है। फिर उसके बाद हंट वैली है, जो रिफ्ट वैली है, हंट वैली आपका जो यहाँ पर न्यूजीलैंड में है। और जो ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली है, जैसे ग्रेट रिफ्ट वैली बोलते हैं, महान भूभ्रंश भी बोलते हैं, विश्व की सबसे लंबी लंबी भ्रंश घाटियाँ मलावी झील से लेकर लाल सागर तक जो है वो कहाँ पर है, अफ्रीका के अंदर है, ठीक है। और फिर डेड सी रिफ्ट वैली है, जो डेड सी रिफ्ट वैली ये है आपका डेड सी, ठीक है। तो ये आपकी ब्लॉक mountain थे। अब ब्लॉक mountain India में देखते हैं भ्रंशोत्थत पर्वत कहाँ कहाँ है। In India specially the mountain range Satpura, Vindhya, जो central western part of India subcontinent block mountain. तो ये जो दो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये सतपुड़ा पर्वत हो गया, ये विंध्या पर्वत हो गया, ठीक है। तो सतपुड़ा, विंध्या, अजंता, ये जितने पर्वत हैं यहाँ पे, ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं, भ्रंशोत्थत पर्वत के हैं, और इनमें भ्रंश घाटी पाई जाती है। तो नर्मदा और ताप्ती नदियाँ यहाँ देखेंगे दोस्तों, ये जो नर्मदा नदी है विंध्या और सतपुड़ा के बीच से बहती है, ठीक है। और फिर ये नीचे ताप्ती नदी है जो सतपुड़ा और अजंता के बीच से बहती है। तो जो ताप्ती और नर्मदा नदी के बीच में कौन सा पर्वत आया, सतपुड़ा पर्वत आया। तो भ्रंश घाटियों से बहती हैं, तो भ्रंश घाटियों से बहने वाली नदी कौन कौन सा हो गया, नर्मदा और ताप्ती नदी हो गया, ठीक है। अब ब्लॉक mountain के बाद आता है वोल्केनिक mountain. वोल्केनिक mountain वो होते हैं जब ज्वालामुखी लावा निकलता है और उसके ठंडा होकर जमने से जो चट्टान बनती है, तो वोल्केनिक, ठीक है।
The mountain formed by the accumulation of volcanic materials are called as the volcanic mountain of uh, mountains of accumulation. Example इसके कौन कौन है? जैसे Mount Mauna Loa in Hawaii island है अमेरिका के अंदर, माउंट पोपा म्यांमार के अंदर है और फ्यूजियामा जापान के अंदर। ये वोल्केनो भी है। जब हम पढ़ेंगे ना ज्वालामुखी कहाँ कहाँ विभिन्न, तो माउंट पोपा और फ्यूजियामा जापान में हम ये जो ज्वालामुखी है, माउंट पोपा मृत ज्वालामुखी है और फ्यूजियामा जो है प्रसुप्त ज्वालामुखी है। अब बात करते हैं रेजिडुअल mountain, अवशिष्ट पर्वत कौन से होते हैं जो हमने पीछे वीडियो में बताए थे अवशिष्ट। We have seen the effects of weathering as part of exogenic process weathering acts upon the earth's crust uh, constantly. To a large extent, uh, the process of wearing down depends on the shape and the structure of the rocks upon which it acts. So in uh, some cases, some portion of a, uh, an elevated area escape from the process of weathering due to the hardness of the material it is made of. ठीक है, these portion remain unweathered while the its surrounding area gets erodes constantly. This result in the formation result and uh, relict mountain. अब सीधी सी बात ये हुई कि जो mountain पहले से बने थे और जो due to denudation exogenic process के कारण क्या अब कुछ बचे खुचे रह गए हैं, घिस गए हैं ऊपर से, तो उसको अवशिष्ट पर्वत बोलते हैं। तो अवशिष्ट पर्वत के जो एग्जाम्पल देख लेते हैं वो India के अंदर कहाँ कहाँ नजर आते हैं आपको। तो India में देखेंगे जो हिल है, कुछ पहाड़ियाँ हैं जो अवशिष्ट हैं, तो कौन कौन सी है? नीलगिरी की पहाड़ी, पालकोंडा की पहाड़ी। तो नीलगिरी और पालकोंडा की पहाड़ी आपको यहाँ नजर आएंगी, ठीक है। फिर उसके बाद पारसनाथ की पहाड़ी, तो पारसनाथ की पहाड़ी यहाँ पे नजर आएंगी। छोटा नागपुर का पठार नजर आ रहा होगा। राजमहल की पहाड़ियाँ, राजमहल की पहाड़ियाँ, ठीक है। तो ये अब mountain पर्वत कौन कौन से? अरावली पर्वत, ये रहा अरावली पर्वत आपका, तो विश्व का सबसे पुराना अवशिष्ट पर्वत भी है और कैसा है, प्राचीनतम भी है, अवशिष्ट भी है। विंध्या पर्वत एग्जाम्पल, विंध्या भी घिस चुका है काफी मात्रा में, ब्लॉक में भी आता है विंध्या, सतपुड़ा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल थे आपके जहां पर आपने रेजिडुअल mountain देखे, ठीक है।